सर्दियों की सीज़न में खजूर यानी कि डेट्स हम सबको खाना बहुत ही पसंद आता है, लेकिन बच्चों और टीनेजर्स को खजूर खाना पसंद नहीं होता है तो इनको खिलाना मुश्किल लगता है। तो बच्चों को भी पसंद आ जाए और हम सब बड़ों को भी पसंद आ जाए, ऐसी सुपर हेल्दी डिलीशियस रेसिपी लेके आई हूँ। Hello everyone, welcome to my channel. मैं हूँ निधि। आज हम बनाएँगे डेट्स एंड चॉकलेट बाइट्स को। ये बाइट्स जितने दिखने में अच्छे लगते हैं, इतने ही टेस्ट में सुपर लगते हैं। इसे देख के तो बच्चे टूट पड़ेंगे, इतने टेस्टी लगते हैं। बच्चे और टीनेजर इसे खाने के लिए बिल्कुल भी मना नहीं करेंगे, क्योंकि हमने इसके अंदर बच्चों की फेवरेट चीज़ डाल के बनाया है। बच्चों की फेवरेट चीज़ होती है चॉकलेट, तो हमने इसे चॉकलेट डाल के बनाया है, तो बच्चे कभी भी मना नहीं करेंगे इसे खाने के लिए। ये डेट्स एंड चॉकलेट्स बाइट बनाना बहुत ही आसान है। ओनली टेन मिनट्स में ये बनके तैयार हो जाते हैं और सुपर हेल्दी है। तो चलो फ्रेंड्स, इस मज़ेदार सी रेसिपी को स्टार्ट करें। रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा और मेरी हर नई रेसिपी को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो चलो फ्रेंड्स, बनाते हैं डेट्स एंड चॉकलेट बाइट्स को। सबसे पहले हम यहाँ पे गैस के ऊपर पैन को चढ़ाएंगे। गैस की फ्लेम को हम स्लो कर देंगे और स्लो फ्लेम पे हम यहाँ पे मूंगफली को रोस्ट करेंगे। मूंगफली यहाँ पर दो से तीन मिनट के अंदर रोस्ट होके तैयार हो जाती है। आप यहाँ पर देख सकते हो कि मूंगफली के ऊपर के जो छिलके रहते हैं वो अच्छे से निकलने लगे हैं। इसका मतलब यही है कि मूंगफली अच्छे से रोस्ट हो चुकी है। तो अभी हम गैस ऑफ करेंगे और इसे हम साइड में रखेंगे। मूंगफली यहाँ पर पूरी तरह से ठंडी हो जाने के बाद ही हम इसके ऊपर के छिलके को हटा देंगे। यही पैन के अंदर अभी हम डालेंगे तिल को। तिल यहाँ पे मैंने हाफ बाउल जितने लिए हैं और इसे भी हम रोस्ट कर लेंगे। गैस की फ्लेम को हमें स्लो रखना है और स्लो फ्लेम पे लगातार चलाते हुए हमें इसे रोस्ट कर लेना है। तिल को लगातार चलाते हुए रोस्ट करना ज़रूरी है। अगर आपने इसे लगातार चलाते हुए रोस्ट नहीं किया तो एक तरफ से रोस्ट हो जाएंगे और दूसरी तरफ से ये कच्चे रह जाएंगे। तिल को रोस्ट होने में ज़्यादा समय नहीं लगता है, बहुत ही झटपट तिल रोस्ट होके तैयार हो जाते हैं। तिल अच्छे से रोस्ट हो जाते हैं तो फूल जाते हैं, तो आपको पता चल जाएगा कि यहाँ पे तिल रोस्ट हो चुके हैं। तिल को आपको ज़्यादा रोस्ट नहीं करना है। गलती से आपने इसे ज़्यादा रोस्ट कर लिया तो ये कड़वे हो जाते हैं, तो आपको ध्यान रखना है कि तिल को ज़्यादा रोस्ट नहीं करना है। यहाँ पर तिल हमारे रोस्ट होके तैयार हो चुके हैं, तो अभी हम गैस ऑफ कर लेंगे। अभी हम मिक्सी जार लेंगे और इसके अंदर जो हमने मूंगफली को रोस्ट करके तैयार किया था इसके ऊपर का छिलका मैंने हटा दिया है, तो अभी हम इसके अंदर डाल देते हैं और इसे हम क्रश कर लेते हैं।
मिक्सर ग्राइंडर को हमें कंटिन्यू नहीं चलाना है, हमें ऑन ऑफ ऑन ऑफ करते हुए ही चलाना है। अगर आपने इसे कंटिन्यू चलाया तो यहाँ पे मूंगफली ऑयल रिलीज़ करेगी। यहाँ पे हमने मूंगफली को क्रश करके तैयार कर लिया है। आप यहाँ पर देख सकते हो कि यहाँ पे बिल्कुल भी ऑयल रिलीज़ नहीं हुआ है। इसी तरह से हमें इसे क्रश करना है। अभी हम इसे साइड में रखते हैं और अभी हम लेंगे खजूर को। खजूर यहाँ पे मैंने सीड वाली ली है। अगर आप चाहो तो सीडलेस वाली खजूर भी ले सकते हो, मार्केट में इजीली अवेलेबल है। लेकिन यहाँ पे मैंने इस तरह की खजूर का इस्तेमाल किया है तो इसके अंदर का मैंने सीड्स निकाल दिए हैं और नाइफ़ की मदद से मैंने इसे बारीक बारीक चॉप कर लिया है। तो अभी हम ये खजूर को इसके अंदर डाल देंगे। यहाँ पे मैंने वन बाउल जितनी खजूर ली है। यहाँ पे हमें हाफ बाउल जितनी मूंगफली को लेना है और वन बाउल जितने खजूर को लेना है। अभी हम इसे क्रश कर लेंगे। यहाँ पे हमने खजूर और मूंगफली को बहुत ही अच्छे से क्रश कर लिया है। इसका टेक्सचर आप यहाँ पर देख सकते हो। इसी तरह से हमें क्रश करना है। अभी हम मिक्सिंग बाउल लेंगे और इसके अंदर इसे ट्रांसफ़र करेंगे। अभी हम इसके अंदर डालेंगे इलायची पाउडर को। अगर आपको यहाँ पर इलायची फ्लेवर पसंद है तो आप इसके अंदर डाल सकते हो, नहीं तो इसे स्किप भी कर सकते हो। इलायची पाउडर डालने से इसका टेस्ट और भी बढ़ जाता है। तो हमने यहाँ पे इसके अंदर इलायची पाउडर को डाला है। सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद हम यहाँ पे एक डो जैसा बना लेंगे। डो बनने के बाद हम यहाँ पे इसे दो पार्ट्स में डिवाइड कर लेते हैं और इसे अच्छे से स्मूथ करने के बाद यहाँ पे हम इसे सिलेंडर शेप दे देंगे। इस तरह से हमें दोनों का सिलेंडर शेप दे देना है। अभी हम इसे किचन प्लेटफॉर्म या चॉपिंग बोर्ड लेंगे और इसके ऊपर इस तरह से घुमाते हुए रोल बनाएंगे। दोनों को हम सेम प्रोसेस से रोल बना के तैयार कर लेते हैं। यहाँ पे हमारे दोनों रोल बनके तैयार हो चुके हैं। तो अभी हमने जो तिल को रोस्ट करके तैयार किया था वही तिल को हम ले लेंगे और इस तरह से हम यहाँ पे डालेंगे और ये रोल को इसके ऊपर हम घुमाएंगे, जिससे तिल ये रोल के ऊपर बहुत ही अच्छे से चिपक जाएंगे। रोल को हम पूरा तिल से कवर कर लेंगे। दोनों रोल को हमें इसी तरह से कवर कर लेना है। दोनों रोल के ऊपर तिल बहुत ही अच्छे से चिपक गए हैं। तो अभी हम यहाँ पे दोनों रोल को इस तरह से प्रेस करेंगे और अभी हम बेलन लेंगे और बेलन की सहायता से हम इस तरह से इसे निशान लगा देंगे।
निशान लगाने के बाद यहाँ पे बेलन का जो पतला वाला हिस्सा रहता है, इसकी मदद से हम यहाँ पे रोल के अंदर गड्ढा बनाएंगे बीचों बीच में और इस तरह से रोल को हम घुमा देंगे और दूसरी तरफ से भी हम गड्ढा बना देंगे और इसे हाथों की मदद से हम इसे फिनिशिंग दे देंगे। अगर आप चाहो तो यहाँ पे पेंसिल की मदद से भी कर सकते हो और बॉल पेन की मदद से भी यहाँ पर कर सकते हो। बेलन की मदद से हम यहाँ पे रोल के अंदर बीच में गड्ढा बनाएंगे तो थोड़ा मोटा वाला गड्ढा बनेगा। अगर आप पेंसिल या पेन का इस्तेमाल कर रहे हो तो बीच में गड्ढा थोड़ा पतला वाला बनेगा, इतना ही डिफरेंस आएगा। तो यहाँ पे दोनों रोल के अंदर मैंने यहाँ पे बेलन की सहायता से गड्ढा बना के तैयार कर लिया है। अभी हम इसके अंदर चॉकलेट को फिल करने वाले हैं। तो यहाँ पे जो हमने गड्ढा बनाया है इसके अंदर से चॉकलेट बाहर ना निकल जाए, इसीलिए यहाँ पे हमें फर्स्ट और लास्ट कॉर्नर है इसे हमें इस तरह से सील कर देना है, जिससे हम इसके अंदर चॉकलेट को फिल करेंगे तो चॉकलेट बाहर नहीं निकल जाएगी। अभी हम लेंगे वाइट कंपाउंड को। इसके अंदर 400 ग्राम चॉकलेट आती है, इसमें से हम 100 ग्राम चॉकलेट लेंगे और नाइफ़ की मदद से हम इसे चॉप कर लेंगे, जिससे हमें इसे मेल्ट करने में बहुत ही आसानी हो जाएगी। अभी हम एक बाउल लेंगे और इसके अंदर हम ये चॉकलेट को ट्रांसफ़र करेंगे। यहाँ पे मैंने कांच का बाउल लिया है, इसकी जगह पर आप यहाँ पे स्टील का बर्तन भी यूज़ कर सकते हो। इसे हम डबल बॉयलर मेथड की मदद से मेल्ट करेंगे। इसके लिए यहाँ पे मैंने गैस के ऊपर पतीले को रखा है और इसके अंदर एक ग्लास जितना पानी को डाला है और इसके ऊपर हम ये बाउल को रख देंगे। लेकिन पानी बाउल को टच नहीं होना चाहिए, इसकी स्टीम से ही यहाँ पे हमें चॉकलेट को मेल्ट करना है। अगर आपके पास माइक्रोवेव है तो आप इसके अंदर भी मेल्ट कर सकते हो, लेकिन सबके घर पे अवेलेबल नहीं होता है तो आप इस तरह से चॉकलेट को मेल्ट कर सकते हो। चॉकलेट यहाँ पर बहुत ही अच्छे से मेल्ट होके तैयार हो चुकी है। तो अभी हम गैस ऑफ करेंगे और ये बाउल को हम हटा देंगे। अभी हम ये मेल्टेड चॉकलेट को रोल के अंदर फिल कर देंगे। यहाँ पे मैंने स्पून की मदद से फिल किया है। अगर आपको स्पून की मदद से अच्छे से नहीं जमता है तो आप इसे पाइपिंग बैग के अंदर भर के इसके अंदर फिल कर सकते हो। अगर आपके पास पाइपिंग बैग भी नहीं है तो आप दूध की थैली ले सकते हो और इसके अंदर ये चॉकलेट को डाल के इसके अंदर आप फिल कर सकते हो। इसी तरह से हम दूसरे रोल के अंदर भी चॉकलेट को अच्छे से फिल कर देते हैं। साइड में मैंने यहाँ पे डार्क कंपाउंड को भी मेल्ट करने के लिए रख दिया था, वो भी अच्छे से मेल्ट हो चुका है। अगर आपके पास डार्क कंपाउंड नहीं है तो आप यहाँ पर डेयरी मिल्क का भी यूज़ कर सकते हो। डेयरी मिल्क आप यहाँ पे फाइव या टेन रुपीज़ की ला के इसे मेल्ट कर दीजिए डबल बॉयलर मेथड से, और मेल्ट करने के बाद इस तरह से दूध की थैली के अंदर भर लीजिए। भरने के बाद यहाँ पर हमें वाइट चॉकलेट के ऊपर इस तरह से लाइंस बना देनी है।
बहुत ही हल्के हल्के हाथों से यहाँ पे हमें लाइन को बनाना है। लाइन बन जाने के बाद यहाँ पे हमें एक टूथपिक लेना है या तो कोई एकदम पतली वाली स्टिक को लेना है। इसकी मदद से यहाँ पे हमें बीच में लाइन को बनाना है। आप इस तरह से लाइन बनाओगे तो एकदम बहुत ही बढ़िया वाली डिज़ाइन क्रिएट हो जाएगी। यहाँ पे मैंने दोनों रोल के ऊपर डिज़ाइन को बना के तैयार कर लिया है। वाओ, कितनी ब्यूटीफुल लग रही है डिज़ाइन। अभी हम इसे फ्रिज के अंदर आधे घंटे के लिए सेट करने के लिए छोड़ेंगे। अगर आपको जल्दी नहीं है तो आप किचन प्लेटफॉर्म के ऊपर भी रख के इसे सेट करने के लिए छोड़ सकते हो। आधे घंटे के बाद मैंने इसे फ्रिज में से बाहर निकाल दिया है और अभी हम शार्प नाइफ़ लेंगे और नाइफ़ की मदद से हम इसके पीसेस करेंगे। लंच और डिनर के बाद कुछ dessert खाने का मन करे तो आप इस तरह की डेट्स एंड चॉकलेट बाइट को बना के आप वन मंथ तक स्टोर करके रख सकते हो और जब भी मन चाहे तब भी आप इसे खा सकते हो। और ये सुपर हेल्दी है। तो रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और इसी तरह की नई नई रेसिपी को देखने के लिए मेरी चैनल को अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो क्या सोच रहे हो, फटाफट से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, जिससे मेरी आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगी। और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी फ्री है। तो मैं निधि आपको फिर मिलूंगी एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय एंड हैप्पी कुकिंग।